गुड़ मॉर्णिंग आरिवन कैसे आप लोग अब हम नई लेक्चर स्रीज चाल लोगनने वाले हैं ये हम राजस्तान की एकणोमी की बारे में करेंगे और ये कोर्स हमारा बाइलेंग बाल होगा और इसके अंदर हम स्लेबस कवर करेंगे राजस्तान के एकणोमी का ये मेंस के सिलबस केकर बात की जाए तो यह हमारा सिलबस है एक डिकल्चर होटी कल्चर फोरेस्ट्री टेरी एनिमल आसबेंडरी यह भी स्पेशल रफ्रेंस टो राजस्तान राजस्तान के परिपेक्ष में हमें चीज पढ़नी है फिर हमारा दूसरा टॉपिक दे रखा है सिलब परिपेक्ष में ग्रोथ डेवलेमेंटर प्लानिंग के पारे में हमें पढ़ना है फिर अगला जो हमारा है वह रिसेंट डेवलेमेंट इस्यूस इन सर्विस सेक्टर फ्राजस्तान राजस्तान में हालिक डेवलेमेंट हुए हैं कौन-कौन से सर्विस सेक्टर के अंदर व का impact पड़ा है अगर फिर हमार अगला सलेबस अगला टॉपिक है वह पब्लिक प्राइबिट पार्टनर्शिप पी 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 मोडल पे बारे में बता रखा है किसे नी राजस्तान की एकनोमी को कैसे फिर अगला बता रखाए कि डेमोग्राफिक से ने अगर प्रीजिश लेबस की तो प्रीश लेबस के अंदर हमारा मैक्रो ओवर्विव फिकनोमी मेजर अगरिकल्चर ने इंडिस्ट्रियलन सर्विस एक्टर इश्यूस ये हो जाएगा ग्रोड डॉलमेंटर प्लानिंग है इंफ्रेस्ट्रिक्शनली सोसे जैं मेजर डॉलमेंट प्रोजेक्ट से और कौन कौन सी गॉर्मेंट की वेलफरी स किम चलाए गई है सेस्ट्ट बैक अवर्ड माइनटरी टोले से अबर परसनस के लिए चिल्डरन्स के लिए ओच ओल्डेज पीपल्स के लिए फामस के लिए या में पढ़ना है या मर्सले बसके अंदर है तो हम देरे देरे अप्सले बसको कवर करेंगे और आपका पूरा स पिरस से लेके मेंस लेबस तक का और यह जो हमारी लेक्चर सेरीज है यह हमारी यह आपकी और एड़े एस शचराइसय आपकी या वह आपकी С-I क्यूंकि SI का सलेबस और RSPRI का सलेबस बिलकुल सेम है और जो भी राजस्तान में जो पिया एक्साम्स होती है जिसमें राजस्तान की इकनोमी आती है उसमें सब पे हेल्फुल होगा तो आप ये लेक्चर वो जरूर देखें और हम दीर दीर अब लेक्चर को डालना शुरू करने वाले हैं आपको कोई भी दिक्कत हो तो आप में कॉमेंट सेक्षन में अपने सुझाओ प्रतिकरिया में दे सकते हैं थैंक्यू सो मच